हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में JNP SPECIAL में। आइए चलते हैं उनहत्तर शिक्षक भर्ती के बारे में एक अहम सूचना और एक अहम जानकारी देते हैं आप सभी लोगों को। जैसा कि आप सभी लोग देखिए कि कल आपका एक जून एक जून को लखनऊ हाई कोर्ट में एक अच्छी बहस चली, एक अच्छा निर्णय भी निकल के आ रहा था, लेकिन उसे फिर किसी कारणवश मतलब जज साहब ने उस निर्णय को रिज़र्व कर दिया। रिज़र्व करने के बाद इन्होंने मतलब जज साहब ने कहा कि तीन जून यानी बुधवार बुधवार को तीन जून को पब्लिश किया जाएगा। हाई कोर्ट लखनऊ भी अपने आप में अपने आप में एक अहम हाई कोर्ट है और जो फैसला सुना रही है, कोर्ट के आदेश दे रही है या रिज़र्व कर रही है, तो इस चीज़ का पालन सरकार को करना चाहिए। वैकेंसी या पीएनपी जहाँ से भी ऑपरेट हो रहा है इसको फॉलो करना चाहिए, देखना चाहिए। लेकिन देखिए कितना कुछ हो रहा है, कोर्ट आर्डर रिजर्व की आर्डर बता दी कि नहीं सर तीन जून को इसको पब्लिश किया जाएगा, फिर भी इसके बाद भी आपको देखने को मिला कि जो सिलेक्टेड पर्सन थे, जो जिला आवंटन का लिस्ट था, उसको उसी दिन जारी कर दिया गया। इसका मतलब सीधे-सीधे कोर्ट के आदेश का बिल्कुल भी पालन नहीं किया गया। सरकार मतलब इस पे बिल्कुल चुप है, एकदम शांत है। क्या यही दिन देखने के लिए जनता सरकार को बनाती है? ज़रा गौर करिए आप सभी लोग, क्या यही दिन देखने के लिए जनता सरकार को बनाती है कि हाई कोर्ट के आदेश को भी कुछ भी नहीं माना जा रहा है, कोई मतलब नहीं निकल रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, एकदम मनमानी तरीके से हर चीज़ को किया जा रहा है, कोई सुनवाई नहीं हो रही, कोई कुछ नहीं हो रहा है। तो देखिए इस तरह से बहुत कुछ हो सकता है। कुछ पब्लिक है, पब्लिक कुछ भी कर सकती है, पब्लिक बनाई है तो पब्लिक बिगाड़ भी सकती है। तो इस तरह से ऐसा ना किया जाए कि किसी को दुख हो, किसी कष्ट हो, किसी कोई समस्या हो, सबका सम्मान किया जाए। ये चीज़ को सबको सोचना पड़ेगा। जैसा कि देख रहे हैं कि ग्यारह सौ दस सीट एस टी की, एस टी की सीट थी, उसको भी हटा दिया गया, जो लिस्ट बनी उसको भी हटा दिया गया। तो मैं ये आग्रह करना चाहता हूँ, अगर मेरी बात सरकार तक, गवर्नमेंट तक, पीएनपी तक पहुँच रही है तो प्लीज़ आप सभी लोग इसको ऐड करने की कोशिश करें, जिससे जो गरीब अभ्यर्थी sc के हैं उनको लाभ मिल सके, वो सेलेक्ट हो सके, जिनका बहुत कम नंबर से रह गया है उनका सिलेक्शन हो सके। ये एक रिक्वेस्ट है इस वैकेंसी में। और मैं बता दूं, अगर जिस किसी भाई का अगर बॉर्डर लाइन पे नहीं हो पाया है, जिनका चयन, चयन, चयन सूची में नाम नहीं आया है, वो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस पे कांटेक्ट करें। हम लोग कुछ प्लानिंग बना रहे हैं उसके लिए कि कुछ याचिका डाली जाए जिससे कि ये उसको जोड़ा जा सके। नंबर मेरा है nine eight three nine one three one seven nine eight. ये व्हाट्सएप नंबर है अट्ठानवे उनतालीस तेरह सत्रह अट्ठानवे, जैसा कि मैं स्क्रीन पे लिख दिया हूँ। इसको आप चाहें तो नोट कर लें और मुझे पर्सनली में व्हाट्सअप करें, ठीक है। पर्सनली में व्हाट्सअप करें, नंबर फिर से लिख दे रहा हूँ, 9839131798, ये नंबर है, इस पर आप सभी लोग कांटेक्ट करें और ये बताया जाए सरकार को हम लोग कि प्लीज़ आप सही तरीके से ऑपरेट करिए, सही तरीके से वर्क करिए, जिससे कि छात्रों का नुकसान न हो और जो अच्छे छात्र हैं, जिन्होंने बहुत कठिन परिश्रम से मेहनत करके थोड़ा बहुत अंक अर्जित नहीं कर पाए हैं या किन्हीं कारणवश उनका नहीं हो पाया है, ये आप सभी लोगों को पता है। कल कितनी बहस हुई, कल कितना कुछ जज साहब ने सुनाया लोगों को, लेकिन इसका किसी कोई असर नहीं पड़ रहा है। सब कुछ बता दिया, सब कुछ हो गया, आर्डर भी रिजर्व हो गया, लेकिन इसके बाद भी वैकेंसी को फिर से कराया जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ सही नहीं है, हमेशा गलत का विरोध करना चाहिए सबको। तो बने रहिए हमारे इस चैनल में, आप हमसे जुड़िए, हम अपनी समस्या को बताइए। Thank you, have a nice day.